ओम शांति। आज 26 अगस्त 2022 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज की मधुर मुरली में बाबा बच्चों से मीठी मीठी रूह रूहान कर रहे हैं। मीठे बच्चे, तुम्हें उनका ही संग करना है जो ज्ञान की लेन देन करते हैं, जो झरमुई झंगमुई की बातें करे उनके संग से दूर रहना है, जो ज्ञान की टिकलू टिकलू करे उनके संग में रहना है। अगर कोई ज्ञान में चल के भी झरमुई झंगमुई की बातें करे, समझो हमारा दुश्मन है। अपना चार्ट रखना है, मैं कितनी देर बाबा को याद करता हूँ, कितनी बाबा की सेवा करता हूँ। अगर बच्चों में क्रोध आदि है तो ये बहुत नुकसान करता है, फिर वो सर्विस कर ना सके। बाबा ने सावधान किया, मनसा में तूफान बहुत आएंगे, लेकिन कर्मणा में नहीं आना चाहिए। मन वचन कर्म से सबको सुख देना है, अपनी ऊंची अवस्था को पाना है। गुरु शिखर, अचलगढ़, दिलवाड़ा मंदिर, ये इस समय के यादगार हैं। बच्चों को बाबा की याद से सब तूफानों को शांत कर देना है। कोई भी ग्रहचारी आती है, बाबा की याद से वो ग्रहचारी दूर हो जाती है। इसलिए याद की यात्रा में रहना है। सदा ही कोई एक जैसी अवस्था में रहे ये हो नहीं सकता। आज ऊंची अवस्था में चढ़ते हैं, कल गिरते हैं, फिर ठीक हो जाते हैं। कोई सीधा ही चले ये हो नहीं सकता। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल, बाबा के शब्दों में। बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, निरंतर एक बाप की याद में रहने का पुरुषार्थ करो। ये है बेहद का सतो प्रधान पुरुषार्थ। निरंतर एक बाप की याद में रहने का पुरुषार्थ करो, यही है बेहद का सतो प्रधान पुरुषार्थ। तुम बच्चों को कौन सा संग करना है, कौन सा नहीं। जो ज्ञान की रूह रूहान करते हैं, सर्विसेबल हैं, उनका ही संग करो। बाकी जो झरमुई झंगमुई करते हैं, फालतू बातें सुनाते हैं, उनके संग से दूर रहो। Hear no evil, see no evil, talk no evil. बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत कहो। दूसरा प्रश्न है, गफलत करने से कौन से नुकसान होते हैं? जो गफलत में रहते हैं उनसे हर समय भूलें होती रहती हैं। वह बाप का नाम बदनाम करते हैं, उनसे सबको नफरत आती है। वह गोल्डन एज में नहीं पहुंचते, फिर बहुत कड़ी सजा के भागी बन जाते हैं। गीता माता ओ माता, तू है सबकी भाग्य विधाता। ओम शांति। यह माताओं की महिमा।
तुम सब माताएं हो, भारत माता शक्ति अवतार ऐसा कहा जाता, क्योंकि अवतार एक का ही गाया जाता। वह विश्व को पावन बनाने के लिए अवतार लेते हैं। अभी तुम बच्चों की बुद्धि में है, परम पिता परमात्मा हमें पतित से पावन बनाने आए हैं, ब्रह्मा तन में है। ये जो दिलवाड़ा मंदिर है ये पूरा यादगार है। जो भी भक्ति मार्ग के यादगार हैं, यादगार होते ही इस संगम के हैं। सतयुग त्रेता में ऐसी बात होती नहीं। फिर रावण राज्य में मनुष्य दुखी होते हैं, रावण ही रजो तमो बनाते। अब इस समय ये सृष्टि है तमो प्रधान। जब सृष्टि सतो प्रधान थी तो तुम बच्चे वहाँ राज्य करते थे। तुम्हारी बुद्धि में स्वदर्शन चक्र है, तुम ब्राह्मण ही स्वदर्शन चक्रधारी बनते हो। ज्ञान देने वाला एक ज्ञान सागर है, इसकी निशानी दिलवाड़ा मंदिर है। फिर अचलगढ़ और गुरु शिखर भी है। तुम्हें मालूम है शिखर चोटी को कहा जाता। पहाड़ी पर शिव बाबा का मंदिर है, जिसके लिए कहा जाता ज्ञान अंजन, ज्ञान का सागर हुआ ना। ये बिल्कुल एक्यूरेट यादगार है। तुम बैठे भी यहाँ हो चोटी पर चढ़ने के लिए, परम पिता परमात्मा के गले की रुद्रमाला बनने के लिए तुम्हें यह ज्ञान मिलता है। फिर जब तुम अचल स्थिरियम बन जाते हो तो रुद्रमाला के मणके बन जाते हो। जब आप अचल सिथेरियम बन जाते हो तो रुद्रमाला के मणके बन जाते हो। जब तुम सतो प्रधान बन जाते हो तो बाबा के साथ निवास करते हो। ये जैसे डबल पियर घर है, प्रजापिता ब्रह्मा का भी है और शिव बाबा भी यहाँ आया है तुम बच्चों का ज्ञान से श्रृंगार करने। यह बेहद का पियर घर, ससुर घर, वो तो हद के होते हैं। कन्या ससुर घर जाकर जेवर आदि पहनती, उसमें सुख समझती। तुम अब समझ गए हो हम बेहद बाप के घर में बैठे हैं ससुर घर जाने के लिए। अविनाशी ज्ञान रत्नों की धारणा कर रहे हैं। 21 जन्मों के लिए तुम्हारी झोली भर रही है, परंतु तीव्र वेगी इतने नहीं हैं। सतो प्रधान को तीव्र वेगी कहा जाता। कोई सतोगुणी, कोई अब तक भी रजोगुणी है। तीन प्रकार के पुरुषार्थी होते हैं। ऊंच से ऊंच पुरुषार्थ सदैव बुद्धि में एक बाप को याद, ऊंच पुरुषार्थी सदैव बुद्धि में एक बाप को याद करते हैं। ऊंचे से ऊंचा बाप है। अब तुम जानते हो हम बच्चे बेहद सुख में जा रहे हैं, तो उसके लिए पुरुषार्थ बहुत अच्छा करना पड़े बेहद का। आत्मा कहती मैं आयरन एज में आ गई हूँ। अब परम पिता परमात्मा मिला, कहते बच्चे तुम यहाँ पुरुषार्थ कर गोल्डन एज में आना है।
जब ऐसी अवस्था हो जाएगी तब गोल्डन एज में आएंगे। तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है, सतो प्रधान भी सबको बनना है। तुम्हारा पार्टी सतयुग में है, इसलिए तुम सतो प्रधान बनते हो, परंतु जाना तो सबको है ना। सबको नंबरवार रुद्रमाला में आना है। ये रुद्रमाला कितनी बड़ी है। फिर आठ एक सौ आठ की वैजयंती माला जो विष्णु के गले में दिखाते हैं। तुम्हारा यादगार कितना एक्यूरेट दिलवाड़ा मंदिर बना हुआ है। नीचे तपस्या कर रहे हैं, ऊपर में राजाई दिखाई, और मंदिर में मुख्य जगदम्बा का भी नाम है। पार्ट तो तुम माताओं का है ना। बाबा आकर गुरु पद तुम माताओं को देते हैं। यहाँ भी मेजॉरिटी माताओं की है, इसलिए भारत माता शक्ति अवतार कहा जाता, सेना भी कहा जाता, क्योंकि आपस में बहुत हैं, देखते हुए वृद्धि को पाते रहते हैं। संन्यासी घर बार छोड़ते हैं पवित्र बनने के लिए। रावण राज शुरू होता तो पवित्रता की जरूरत रहती, उस समय हाहाकार हो जाता, अर्थक्वेक आदि हुआ होगा, इतने सब महल आदि कहाँ गए, सब विनाश को पाते हैं, बस सागर में चले जाते हैं। इस सृष्टि का चक्र कैसे फिरता है, ये समझने की बातें हैं। आयरन एज से गोल्डन एज में आना है। स्वर्ग है तुम्हारा बेहद का ससुर घर, जिसके लिए तुम पुरुषार्थ करते हो। पूरा ज्ञान हो, पूरा पुरुषार्थ करें, तब खुशी का पारा चढ़े। अतीन्द्रिय सुख अंत का ही गाया हुआ है। पिछाड़ी में तुम्हें पता पड़ जाएगा किस किसने कितना पुरुषार्थ किया, क्या पद पाएंगे। पिछाड़ी में समझेंगे जब तक पुरुषार्थ कर गोल्डन एज तक पहुंच जाएंगे। जो नहीं पहुंचते वो फिर सजा खाते। अभी तो कयामत का समय है, सबको हिसाब किताब चुकतू करके जाना है। तुम चुकतू करते रहते हो ज्ञान और योग बल से। गाया जाता, चढ़े तो चाखे बैकुंठ रस, गिरे तो चकनाचूर। क्योंकि विकार में गिर पड़ते, देह अभिमान आने के बाद विकार में गिरते, फिर चढ़ ना सके। चढ़ते हैं फिर गिरते हैं, टाइम तो लगता है। ऐसा हो नहीं सकता जो सीधे चलते जाएं। थोड़ी भी अवस्था अच्छी होती है फिर देह अभिमान आ जाता, महसूसता आती कोई ग्रहचारी है। मनसा में तूफान बहुत आते, चढ़ने में टाइम लगता है। बाबा रोज समझाते, बच्चे पढ़ाई रोज करो, पॉइंट्स दिन प्रतिदिन बहुत मिलती हैं। बाप और वर्षे को याद करो, ये नाटक पूरा होता है, हमें फिर से वर्षा लेना है। सतयुग में राजा रानी प्रजा सब होंगे, जैसे कर्म अथवा जो पुरुषार्थ करेंगे वैसा फल मिलेगा। लक्ष्मी नारायण से राज्य शुरू होगा। वह होता विकर्मा जीत संवत, विकर्मों पर जीत पहनकर तुम अपना राजभाग लेते हो। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार पद पाएंगे। हर एक अपने पुरुषार्थ की रिजल्ट देखते चले, हम कितना पुरुषार्थ करते हैं।
तमो प्रधान से सतो प्रधान में जाना है। आत्मा कहती, मुझे पुरुषार्थ करके सूर्यवंशी राजाई पानी है। हम पूरा पढ़कर बाप को पूरा याद करेंगे। तुम्हें भी सारे ज्ञान की रोशनी मिलती है। भविष्य में तुम क्या बनेंगे? बहुत बच्चे गफलत करने के कारण भूल जाते हैं, अवज्ञा करते हैं, बेहद बाप की निंदा कराने के निमित्त बन जाते, क्रोध के कारण कितना नुकसान कर देते। समझते इनमें तो क्रोध का भूत है, इसलिए कामी क्रोधी के संग से बहुत दूर रहना चाहिए, उनका संग नहीं करना चाहिए। संग उनका होना चाहिए जो ज्ञान की टिकलू टिकलू करते हैं। ऐसे नहीं कि जो झरमुई झंगमुई करते, किसी की निंदा करते उनका संग हो। सिवाय ज्ञान के और कोई बातें नहीं सुननी चाहिए। ये बातें भी नामी ग्रामी हैं, दिखाते भी हैं। धुतियों के कारण राम सीता को वनवास मिला। धुतीपना बहुत नुकसान करता है। Hear no evil, see no evil, talk no evil. उल्टे सुलटी बातें करने वालों के संग से दूर रहना है, उनके संग में नहीं फंसना। बहुत नुकसान कर देते, बेहद बाप से बुद्धियोग तुड़ा देते। पूरा योग नहीं तो फेल हो चंद्रवंशी में चले जाते हैं। बाकी ऐसे नहीं कि राम राज्य में कोई रावण सीता को ले गया, नहीं, ये सब गिरावट की बातें हैं। द्वापर से लेके पुकारते आए, क्योंकि गिरते हैं तभी तो भगवान को आना पड़ता। अगर सदगति होती तो भगवान को आने की दरकार नहीं होती। सत्युग त्रेता में सदगति है तो और कोई भगवान को याद नहीं करते, कोई बुलाते ही नहीं। ड्रामा के राज को, चढ़ती कला उतरती कला को कोई जानते नहीं। बाबा सम्मुख बैठ समझाते, सारी दुनिया को पढ़ना नहीं, पढ़ेंगे वही जो कल्प पहले पढ़े होंगे। बाबा सावधान करते हैं, इस पढ़ाई से तुम्हारी आत्मा को पता पड़ा हम कितना ऊंच थे, अब गिरे हैं। बाबा कहते पतित से पावन बन, फिर गोल्डन एज में जाना है। याद के बल से एवर हेल्दी, ज्ञान के बल से एवर वेल्दी बनना है। पवित्रता का ऑर्डिनेंस निकाला, पवित्र बनने से तुम अमर पद पाते हो, तुम्हारा विनाश नहीं होता, बाकी सब विनाश हो जाते। हिसाब किताब चुकतू करके जाएंगे। श्री बाबा कहते पवित्र बनेंगे तो पवित्र दुनिया के मालिक बनेंगे, नहीं तो सजाएं खाकर जाएंगे। कितना बड़ा ऑर्डिनेंस है, तुम समझते हो बरोबर विनाश सामने है, इसलिए हमें मजबूत होके जाना है। किस्म किस्म के पॉइंट्स बाबा सुनाते, सुननी चाहिए। अगर माला में नंबरवार आने हैं। बाबा से पूरा वर्षा लेना चाहिए। अच्छे स्टूडेंट अच्छी तरह से पढ़ाई में लग जाते हैं। बाबा सेंटर का रजिस्टर भी मंगाते हैं। बाबा सबको खबरदार भी करते, पढ़ना ज़रूर है, इसमें कोई कारण नहीं दे सकते। टाइम तो बच्चों को बहुत है। आठ घंटा भी गवर्नमेंट की नौकरी करो, बाकी टाइम में मेहनत करनी है। ख्याल करना है सारे दिन में हम बाबा की सर्विस में कितना समय रहे, बाबा की याद में कितना समय रहे। अगर कोई बच्चों का चार्ट आता है, परंतु वह चार्ट जब सदैव के लिए रहे, ऐसे भी नहीं बाबा एक एक का बैठ देखेंगे, ये फिर सेंटर की ब्राह्मणियों का काम है, टीचर्स बहनों का काम है। ब्राह्मणियों में भी नंबरवार हैं। गोल्डन एज में कोई पहुंची नहीं, उसमें अर्जुन समय पड़ा है। कोई तो और ही श्रीमत पर न चलने के कारण खिसक पड़ते हैं, फिर उनका कोई मान भी नहीं देते, कोई भी उनको पसंद नहीं करते। तुम्हें दुनियावी बातें बिल्कुल नहीं करनी। ब्राह्मण बच्चों को दुनियावी बातें बिल्कुल नहीं करनी। कोई जरमुई जंगमुई करते हैं तो समझो हमारा दुश्मन है या हमें गिराने वाला है। फालतू बातें नहीं करनी। अपने को देखना हम कहाँ तक पहुँचे हैं। सतगुरु एक बाप है, उसमें ज्ञान भरा हुआ है। तुम्हें ऊपर गुरु शिखर में जाना है। ऊपर गुरु शिखर परम धाम को कहते हैं। ये भी ज्ञान की बातें हैं, पहाड़ आदि की कोई बात नहीं, सबसे पार चले जाना है। इन बातों को कोई जानते नहीं। बाबा कहते तुम पहले तमो प्रधान थे, अब तुम्हें सतो प्रधान बनना है। बहुत है जिन्हें ये भी निश्चय नहीं, पूरा योग नहीं, दूसरों को समझाते हैं, उनका कल्याण हो जाता है। ऐसे नहीं कि वो कल्याण करते नहीं, वे तो अपने भाग्य अनुसार राज को समझ जाते हैं। ऐसे बहुत हैं जो ब्राह्मणी से भी तीखे चले जाते। कई बच्चों में अभी तक देवमान बहुत है, पिछाड़ी में देह भी याद ना रहे। कितनी ऊंची अवस्था है, देह भी याद ना रहे। सन्यासों में भी कोई विरले ऐसे होते हैं जो बैठे बैठे शरीर छोड़ देते, सन्नाटा हो जाता, फिर भी गृहस्थियों के पास जाकर जन्म लेते, फिर गृहचारी, फिर श्रेष्ठाचारी बनने के बदले जंगल में चले जाते, श्रेष्ठाचारी बनने के लिए जंगल में चले जाते। माया का राज्य है, ये चक्र कैसे फिरता है उसको समझना है। बहुत बच्चियां जिन्होंने बाबा को कभी देखा नहीं तो याद करती हैं, तो ज़रूर ऊंच पद पाएंगे। सारा पुरुषार्थ का खेल है। कोई रात दिन बहुत मेहनत करते हैं। जानते हो इस पतित दुनिया में, इस शरीर में तुम्हें सतो प्रधान बनना है। टाइम लगता है पावन बनने में। जब तक ये दुनिया है, पढ़ाई है, तब तक पढ़ना है। जब तक जीना है वहाँ तक पीना है, ज्ञान अमृत पीना है, ताकि कर्मातीत अवस्था में चले जाएं। इस देह से, दुनिया से ममत्व निकल जाए।
राजा रानी बनने में मेहनत है। जो पढ़ेंगे वो दिल रूपी तख्त पर बैठेंगे। अंदर में समझते हैं कहाँ तक मददगार हैं। बेहद का बाप अवस्था देखकर प्यार करेंगे। बाबा कहते अपना कल्याण करना चाहते हो तो श्रीमत पे चलो। ऐसा काम नहीं करो जो दूसरे को नफरत आए। ऐसा कोई काम नहीं करो जो दूसरे को नफरत आए। बॉक्सिंग है, तुम इस युद्ध के मैदान में कितना टाइम लगता है। अच्छा, मीठे मीठे ज्ञान गुलजारी ज्ञान योग के पुरुषार्थी बच्चों को माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। वरदान सर्व प्राप्तियों की खुशी में उड़ते हुए मंजिल पे पहुंचने वाले स्मृति स्वरूप भव। सर्व प्राप्तियों की खुशी में उड़ते हुए मंजिल पर पहुंचने वाले स्मृति स्वरूप भव। ब्राह्मण जीवन में आदि से अब तक जो भी प्राप्तियां हुई हैं उनकी लिस्ट स्मृति में लाओ। सार रूप में यही कहेंगे, अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मण जीवन में, और ये सब अविनाशी प्राप्तियां हैं। उन प्राप्तियों की स्मृति इमर्ज रूप में रहे, अर्थात स्मृति स्वरूप बनो तो खुशी में उड़ते मंजिल पर सहज पहुंच जाएंगे। प्राप्ति की खुशी कभी नीचे हलचल में नहीं लाएगी, क्योंकि संपन्नता अचल बनाती है। संपन्नता, भरपूरता अचल बनाती है। स्लोगन है, बिंदु स्वरूप की स्मृति में रहने के लिए ज्ञान, गुण और धारणा में सिंधु बनो, सागर बनो। बिंदु स्वरूप की स्मृति में रहने के लिए ज्ञान, गुण और धारणा में सिंधु बनो। आज चलते फिरते याद रखेंगे, मैं सर्व प्राप्तियों से भरपूर आत्मा हूँ।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त GYANMOTI।